नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank study point पे और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव। और आज का हमारा वीडियो इकोनॉमिक्स का है जिसके अंदर हम लोग अपने सेकंड चैप्टर को ही कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दे सब्सक्राइब और प्रेस कर दे बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो बढ़ते हैं आज का मेरे टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देखते हैं कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग expectation to the law of demand के बारे में जानने वाले हैं। इसके पहले हम लोगों ने जाना था reasons for law of demand के बारे में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में आपको दिख रहा होगा। तो बात करते हैं expectation to the law of demand के बारे में। क्या लॉ of demand का एक्सपेक्टेशंस होता है, उसके अंदर किस तरीके से लॉ of demand काम करती है, उसका एक्सपेक्टेशन क्या होता है एक सामान के ऊपर, कमोडिटी या फिर किसी भी सर्विस के ऊपर, वो देखते हैं। In an economic environment the central determinants of the economic situation are the supply and demand factors. In the cutthroat business sector, the stability of the price of an item continues to vacillate insofar as demand and supply are not equal. The present circumstance is where the demand and supply are in balance or equilibrium. तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि जो इकोनॉमिक इन्वायरमेंट होता है उसके अंदर जो सेंट्रल डिटर्मिनेंट्स होते हैं वो इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर जो सप्लाई एंड demand के जो फैक्टर्स होते हैं उन पे काम करता है। कि अगर मान लीजिए कि एक ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं कुछ जहाँ पे जिस प्रोडक्ट का demand अगर बढ़ रहा है तो उसका प्राइस भी बढ़ ही रहा है और जिसका प्राइस घट रहा है उसका demand भी घट रहा है। तो ऐसे होते हैं लॉ of demand के कुछ एक्सपेक्टेशंस। तो उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे आपको यही चीज़ बताया जा रहा है कि उनका जो भी चीज़ होता है, अगर प्राइस बढ़ रहा है तो demand भी बढ़ेगा, प्राइस घट रहा है तो demand भी घटेगा, दोनों चीज़ इक्वल होगा, दोनों में चेंजेस कुछ नहीं होगा। ये इंफीरियर गुड्स के अंदर पाए जाते हैं। तो वो क्या क्या होते हैं वो हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा Giffen goods. Giffen goods क्या होता है? एक ऐसे सामान जो बहुत ही नेसेसरी हम लोग कह सकते हैं कि अगर उसका प्राइस बढ़ता भी है तो भी हम लोग खरीदेंगे और घटता भी है तो भी हम लोग खरीदेंगे। तो जैसे कि हो जाता है राइस हो जाता है, ब्रेड हो जाता है, कुछ वीट हो जाता है या फिर ऑयल हो जाता है। ऐसे सारे प्रोडक्ट्स जो होते हैं, कमोडिटीज़ जो होते हैं, जो लग्जरी प्रोडक्ट्स नहीं होते हैं। Luxury products in the sense कहने का मतलब होता है कि चीज़ कह सकते हैं, बटर कह सकते हैं, ये सारे लग्जरी यूज होते हैं। लेकिन आप बोलोगे कि मैं आ, मैं ब्रेड लूँगा या फिर वाटर कुछ ऐसे चीज़ जो आपको डेली रोज़ में काम आ रहा है, डेली बेसिस पे काम आ रहा है, आप उसके बिना चल ही नहीं सकता, चाहे वो किसी भी कैटेगरी, किसी भी क्लास का आदमी क्यों ना हो, कोई भी तरह का लोग जीवन क्यों ना हो, कोई भी लोग जी क्यों नहीं रहे, तो उसके लिए जो नेसेसरी होता है कि हर आदमी को ये चीज़ चाहिए, तो वो होता है Giffen गुड्स। तो Giffen गुड्स के मतलब में यही कहा जाता है कि जहाँ पे उस प्रोडक्ट का प्राइस चाहे कुछ भी हो जाए, अभी दस रुपये है, कल सौ रुपये भी हो जाए, तो भी लोग उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे, वो होता है Giffen गुड्स। तो यहाँ पे हम लोग उसका डेफिनेशन को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Giffen goods was conceptualised and presented by Sir Robert Giffen. Sir Robert Giffen द्वारा बताया गया है Giffen गुड्स को कि क्या होता है और उनके नाम पे ही Giffen गुड्स का नाम रखा गया है। Godrej goods are product that are substandard और inferior goods. यहाँ पे गोदरेज गुड्स जो उसके प्रोडक्ट्स होते हैं वहाँ सबस्टैंडर्ड करता है इंफीरियर गुड्स के साथ, जो कंपेयर्ड होता है लग्जरी प्रोडक्ट के साथ। इंफीरियर गुड्स और लग्जरी प्रोडक्ट्स में काफ़ी अंतर होता है, जिसके मैंने आपको बताया ब्रेड और चीज़ के बारे में। चीज़ काफ़ी कॉस्टली होता है लेकिन मिल्क थोड़ा सा कम कॉस्टली होता है, ये सारा चीज़, ठीक है। In any case the remarkable feature of Giffen goods is that as the cost increases the quantity demand will also increases. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि Giffen good के अंदर वो सारे गुड्स आते हैं जहाँ पे कॉस्ट अगर उस प्रोडक्ट का बढ़ता है तो उसका demand भी बढ़ता है, और अगर उसका प्रोडक्ट का प्राइस घटता है, कॉस्ट घटता है, तो उस प्रोडक्ट का demand भी घटता है, ठीक है। demand घटता है कहने का मतलब होता है कि जैसा demand चल रहा है उसी तरह का demand चलेगा, कोई उसमें चेंजेस नहीं आएगा, ये दोनों चीज़ इक्वल रहेंगे। ये लॉ ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, एग्जम्पशन जो होता है इसके ऊपर ही वो चलता है, ठीक है। अब बात करते हैं Veblen गुड्स के बारे में कि दूसरा पॉइंट क्या होता है Veblen गुड्स। Veblen गुड्स क्या बताता है तो हम लोग वो देखते हैं कि जो आपको तस्वीर में जो दिख रहा है वो है थॉर्स्टन वेबलेन। ये एक इकोनॉमिस्ट है जिन्होंने Veblen गुड्स का कॉन्सेप्चुअलाइज किया था। उन्होंने बताया था कि कॉन्सिपियस कंजम्पशन के अंदर Veblen गुड ने क्या किया है, कैसे किया है, उसे किस तरीके से बताया है, वो हम लोग समझते हैं। There are some products that become more significant and valuable as their price और cost increases. Assuming an item or a product or service is costly, then at that point with worth, value and utility are seen to be more and henceforth, henceforth the demand for the product or services increases. कि Veblen good ने ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में बताया कि जो एक बार मार्केट में आया लेकिन उसका प्राइस जो था हाई भी था और नॉर्मल था, लेकिन उसे लोग अफोर्ड कर पा रहे थे। लेकिन जैसे ही किसी कंपनी ने देखा कि वो प्रोडक्ट को लेकर आया है और वो प्रोडक्ट का demand बढ़ गया, उसके बाद वो प्रोडक्ट का प्राइस भी धीरे-धीरे demand के ऊपर बढ़ता जाएगा। अब वो अगर प्राइस अगर उस प्रोडक्ट का सौ रुपये भी हो जाता है तो भी लोग खरीदेंगे। तो ये होता है Veblen गुड्स के ऊपर। तो उनका demand घटेगा नहीं, उनका प्राइस भी बढ़ता रहेगा और demand भी बढ़ता रहेगा, इसमें कुछ चेंजेस नहीं होगा, ये घटेगा नहीं। तो Veblen गुड्स ये कहलाते हैं, ठीक है। फिर अब हम लोग बात करते हैं प्राइस चेंज एक्सपेक्टेशन के अंदर। प्राइस चेंज एक्सपेक्टेशन क्या होता है, जिसका एक एग्जांपल हम लोग लॉकडाउन के टाइम पे ले सकते हैं। जैसे ही हमें पता चला था कि लॉकडाउन होने वाला है, तो हमारे पास जो भी हमारे दुकान में, हमारे आसपास की दुकान में जो भी सामान था, हम लोग सबसे सोचे थे सारा जितना कोशिश हो सके हम लोग वो सारा प्रोडक्ट्स खरीद लेंगे, वो सारा जितना भी वो लोग प्रोडक्ट बेच रहे हैं जो डेली बेसिस पर हम लोग काम आने वाला है, चाहे वीट हो, राइस हो, ऑयल हो, पल्स हो, कुछ भी, जो कुछ भी हमारे डेली बेसिस के प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें हम लोग जितना ज़्यादा हो सके खरीद के स्टॉक कर लेंगे। क्योंकि उसके जैसे ही लॉकडाउन हुआ वैसे ही प्राइस हर घंटे इंक्रीज़ करने लगा, बढ़ने लगा, और एक टाइम पे ऐसा आ जाता है जहाँ पे वो प्राइस बहुत बढ़ जाता है और उस प्रोडक्ट का वैल्यू कम हो जाता है, demand घट जाता है। और वहाँ पे लोग क्या करते हैं कि जब प्रोडक्ट का प्राइस घट रहा होता है तो लोग खरीद लेते हैं, फिर से उस प्रोडक्ट को खरीद लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, demand तो बढ़ ही रहा है लेकिन साथ में आपका प्राइस घटने के साथ साथ बढ़ भी रहा है या फिर घट बढ़ रहा है, दोनों एक साथ हो रहा है, और demand जो आपका बढ़ ही रहा है। तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे दुकानदार भी होते हैं जो प्रोडक्ट के थोड़ा सा प्राइस घटते ही वो फिर से प्रोडक्ट खरीदना स्टार्ट कर देते हैं, उसका demand फिर से बढ़ा देते हैं और जिसके कारण प्राइस फिर से बढ़ जाता है। तो प्राइस चेंज एक्सपेक्टेशन में भी यही बताया गया कि there are times when the cost और price of an item, product और services increases and the economic situation are such that products और services might become more costly. तो जैसे कि हम लोग पैंडमिक में भी देख सकते हैं कि पैंडमिक का जैसे ही लॉकडाउन का घोषणा हुआ, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा सामान जाके खरीदना स्टार्ट कर दिए। जब हम लोग सामान खरीद रहे थे, जो सामान हमें दस रुपये में मिलता था वही सामान हमें बीस रुपये में खरीदना पड़ा। कुछ दिन बाद गए तो चालीस रुपये में खरीदना पड़ा, फिर कुछ दिन बाद गए तो अस्सी रुपये में खरीदना पड़ा, यानी कि डबल होता जा रहा था। तो यही चीज़ यहाँ भी बताया जा रहा है कि हम लोग को कोई एक ऐसा टाइम पे फेस करना पड़ेगा। तो इकोनॉमिक्स तो बहुत पहले लिखा गया था, लेकिन उसके लॉज अभी भी काम हो रहे हैं, काम में आ रहे हैं, वो लॉज अभी भी हमें समझ में आ रहा है कि इसी तरीके से काम हो रहा है। In such cases purchases might purchase are greater amount of these item before the cost builds any further. तो जैसे कि यहाँ पे यही बताया गया कि हम लोग उस सामान को उतना बार परचेज कर रहे हैं कि कहीं इससे ज़्यादा फिर से प्राइस ना बढ़ जाए, इसलिए तब तक हम लोग उस प्रोडक्ट को खरीदें जब तक हम लोग का एबिलिटी है कि दूसरे प्राइस हम लोग जब तक आएंगे तब तक हम लोगों ने बहुत सारा स्टॉक कर रखा होगा। फिर therefore when there is a drop in price और वैल्यू और expected of drop further, the end consumer may defer और postpone the buy to profit from the advantage. और जब हमें पता चलता है कि मार्केट में इस प्रोडक्ट का प्राइस घटने वाला है या फिर घट चुका है, तो फिर से हम लोग अपना जो प्रोडक्ट पहले खरीद रहे होते हैं उसको स्टॉप कर देते हैं कि नहीं अभी फिर मार्केट खुल जाए तो फिर इसका प्राइस घट जाए तो फिर हम लोग बाद में खरीदेंगे। तो इस तरीके से वो प्रॉफिट अर्न करता है, एडवांटेजेस उनको मिलता है लोअर कॉस्ट में।
For example, the cost of certain vegetable and fruits had expanded to a serious degree. Purchases, purchasers began purchasing and storing away more vegetable, dreading further cost rise, which brought about about expanded और इंक्रीज demand. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोग कुछ प्रोडक्ट को पहले से स्टोर करके रख लेते हैं ताकि अगर प्राइस बढ़ भी जाता है तो हमारे पास वो सामान होगा, उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम लोग उस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं तो हम लोग जो स्टॉक में रखे हुए उसको हम लोग जब प्रोडक्ट बढ़ रहा है, प्रोडक्ट का demand जब प्राइस जब बढ़ रहा है तो हम लोग उस प्रोडक्ट को ज़्यादा दाम पे बेच के प्रॉफिट अर्न कर सक रहे हैं। तो ये होता है प्राइस चेंज एक्सपेक्टेशन के बारे में। अब बात करते हैं यहाँ पे एसेंशियल और नेसेसरी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के बारे में। यहाँ पे क्या होता है एसेंशियल और नेसेसरी से तो हम लोग को समझ में आ रहा है कि जो रोज़मर्रा का प्रोडक्ट होता है, सर्विस होता है, उसको हम लोग बात करेंगे इसके वीडियो में। तो one more expectation case for the law of demand is essential of necessary necessity goods and products. Individual will keep on purchasing necessity, for example medications, medicines होते हैं जो essentials होते हैं, salt होते हैं, rice होते हैं, sugar होते हैं, regardless of whether the cost increases. तो इसी तरीके से होता है कि अगर उसका जो ऐसे नेसेसरी प्रोडक्ट जिनका प्राइस अगर बढ़ भी जा रहा है तो भी हम लोग उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे, उस प्रोडक्ट को बंद नहीं करेंगे। ऐसे होते हैं नेसेसरी प्रोडक्ट्स या एसेंशियल प्रोडक्ट्स। इसके अंदर क्या होता है, अगर इनका प्राइस बढ़ भी रहा है तो भी खरीद लेंगे और घट रहा है तो भी खरीदेंगे, तो इसका demand सेम रहेगा, बस प्राइस में ऊपर नीचे होगा। ये है एसेंशियल फॉर नेसेसरी प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में। अब बात करते हैं चेंज इन इनकम के बारे में। चेंज इन इनकम, मान लीजिए आप अभी हज़ार रुपये सैलरी आपको मिल रहा है, कुछ टाइम के बाद आपका वही सैलरी दस हज़ार का हो जा रहा है। तो जब जो चीज़ आप हज़ार रुपये में जब आपका सैलरी था आप उस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे थे, और जैसे ही आपका वो आपका इनकम दस हज़ार हो जाता है तो आप चाहोगे कि नहीं मैं जो प्रोडक्ट यूज़ करूँ वो थोड़ा सा वैल्यूएबल हो, थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा हो, उनके बराबर से थोड़ा सा अच्छा हो जो मैं हज़ार रुपये में यूज़ कर रहा था, अपने अंदर कुछ चेंजेस लाने की कोशिश करेंगे। तो ये होता है। तो जैसे ही आपका प्राइस बढ़ता है, आपका चेंज इनकम में चेंज होता है, तो आप अच्छे प्रोडक्ट्स की तरफ चले जाते हैं। और अगर आपका आपका इनकम में कुछ चेंज होता है कि आपका इनकम घट गया, तो आप थोड़ी धीरे धीरे और भी कम प्रोडक्ट्स में जो लिमिटेड प्राइस के होते हैं या जो सबसे सस्ते प्राइस में होते हैं प्रोडक्ट्स, उनको यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये भी डिपेंड करता है कि आपके इनकम से, कि आपका इनकम अगर ज़्यादा है तो आप demand भी ज़्यादा करोगे, अगर आपका इनकम कम है तो आप demand भी कम करोगे। तो some commodities like electricity, milk etcetera have several uses, some of which are more important than the others. When price of such a good like milk increases, it uses get restricted to the most important purpose like drinking, and demand for less important uses, cheese, butter, gets reduced. However, when the price of such commodity decreases, the commodity is put to all its uses, whether important or not.
तो यहाँ पे ये बताया गया है कि आपका अगर आपका प्राइस में कुछ चेंजेस होता है, प्रोडक्ट का प्राइस में जैसे चेंज हो गया, दूध का दाम बढ़ गया, तो आप दूध का दाम बढ़ रहा है तो चीज़ और बटर का भी दाम उससे भी ज़्यादा बढ़ेगा। तो आप क्या करोगे, आप दूध पीना या फिर दूध लेना स्टार्ट करोगे, सिर्फ सिर्फ दूध लोगे, चीज़ और बटर नहीं लोगे। और जैसे ही अगर आपका दूध का दाम घटता है तो आप चीज़ बटर भी लेना स्टार्ट कर दोगे, उसका भी यूजेज स्टार्ट कर दोगे। तो ये होता है चेंज इन इनकम में, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं इसके कुछ और डिफरेंट जो पॉइंट्स होते हैं जिनके ऊपर expectation of law of demand काम नहीं करता है या फिर काम बहुत ज़्यादा करता है, इसके बारे में। तो पहला आता है लग्जरी गुड्स। लग्जरी गुड्स हम लोग समझ सकते हैं कौन कौन से होते हैं। गोल्ड होते हैं, सिल्वर होते हैं, डायमंड्स होते हैं, एप्पल का फ़ोन होता है जो आप आज के बच्चों के लिए है कि सभी को फ़ोन चाहिए, मोबाइल फ़ोन चाहिए, सभी हाई प्राइस के फ़ोन्स देखते हैं आजकल, हाई हाई प्राइस के फ़ोन्स निकलते भी हैं। तो ये सारा होता है जो लग्जरी गुड्स होते हैं, जहाँ पे आपका स्टेटस बताया जाता है कि अच्छा मैं ये मैं ये यूज़ करूँगा तो मैं ऐसा दिखूँगा, वैसा दिखूँगा, मेरे पास पैसे बहुत है, तो ये होता है लग्जरी गुड्स। ठीक है, फिर कंज्यूमर्स नेग्लेंसी। कंज्यूमर नेग्लिजेंसी का मत, नेग्लिजेंसी का मतलब क्या होता है कि आप प्रोडक्ट लेने गए लेकिन आपको प्रोडक्ट का प्राइस के बारे में नहीं मालूम है कि प्रोडक्ट का प्राइस घट गया है या बढ़ गया, और आप उसे गलती से खरीद ले रहे हो उस सेम प्राइस में, जो अगर प्राइस घटा हुआ है तो भी आप बड़े प्राइस में खरीद ले रहे हो, तो वो होता है कंज्यूमर नेग्लिजेंसी। ये किसके साथ अधिकतर होता है? ये होता है फॉरेनर्स के साथ। जो फॉरेनर्स इंडिया में आते हैं, फॉरेन कंट्री से इंडिया में आते हैं टूर में, तो कई लोग ऐसे होते हैं जो उनसे, जैसे आप किसी आप प्रोडक्ट लेने गए, किसी प्रोडक्ट का दाम सौ रुपये है, लेकिन उनसे वो दो सौ रुपये तीन सौ रुपये ले लेते हैं, और उनको भी यही लगता है कि हो सकता है ये प्राइस उतना ही होगा, अफोर्डेबल है, इसलिए वो पे भी कर देते हैं। तो ये होता है कंज्यूमर नेग्लिजेंसी। यहाँ पे कंज्यूमर को नहीं मालूम होता या फिर वो नेग्लिगेट कर देते हैं कि हो सकता है प्राइस इतना हो, तो ये है। ठीक है, फिर आता है effect on demonstration. Effect on demonstration में क्या आता है कि मिडिल इनकम और रिच जो पीपल होते हैं, अपर क्लास के लोग जो होते हैं, उनके बीच में कंपैरिजन हो जाता है। मिडिल क्लास वाले क्या करते हैं कि जो जो अपर क्लास के लोग होते हैं उनके स्टेटस को देख के वो भी उन्हीं के तरह प्रोडक्ट का यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे अपर क्लास वाले, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ, आप इसे फील मत कीजिएगा, यानी कि आप इसे अपने ऊपर मत लीजिएगा कि सर यहाँ पे मजाक उड़ा रहे हैं। मैं मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आप मेरे जितने भी पॉइंट्स मैंने जहाँ भी बोले हैं, चाहे वो लग्जरी गुड्स के हो या फिर किसी भी दूसरे प्रोडक्ट्स के पॉइंट्स के में मैंने पॉइंट्स में मैंने बोला, वो सारे चीज़ एक एग्जाम्पल्स है। ठीक है, तो यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन क्या हो जा रहा है कि जो मिडिल क्लास वाले होते हैं वो अपर क्लास के स्टेटस को देखते हैं, वो क्या कमोडिटी यूज़ कर रहे हैं, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, और उसी को देखते वो वो प्रोडक्ट भी मिडिल क्लास वाले यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं, जिसके कारण हो सकता है कि उनके इनकम में चेंजेस आने लगे। तो ये भी एक फैक्टर होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो लोग जो लोग कॉस्टली चीज़ें यूज़ कर रहे हैं उनका भी demand बढ़ रहा है और कॉस्ट तो बढ़ ही रहा है, तो मिडिल क्लास वाले भी उसी चीज़ को भी यूज़ कर रहे हैं, demand कर रहे हैं और उस चीज़ का demand बढ़ा रहे हैं। तो ये होता है इफेक्ट ऑन डेमोन्स्ट्रेशन के ऊपर। फिर आता है changes in taste and taste preference and fashionable products. इसमें क्या होता है, जो प्रोडक्ट्स में चेंजेस होते हैं, टेस्ट में चेंजेस होते हैं, कुछ नया ट्रेंड आ गया तो आप उसका demand बढ़ जाता है, उस प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ जाता है, उस प्रोडक्ट का demand बढ़ने लगता है। तो ये होता है कि change in taste preference and fashionable products. जो ट्रेंडिंग चल रहा है उसके ऊपर आप प्रोडक्ट्स, उस प्रोडक्ट का demand करना स्टार्ट कर दो। जब किसी प्रोडक्ट का demand बढ़ रहा है तो कंपनी क्यों उसे लो कॉस्ट में बेचेगा, उसका वो प्राइस बढ़ाएगा ही। फिर आता है trending, trading in stock changes. Trading क्या होता है? ट्रेडिंग हम लोग सभी जानते हैं कि आज के टाइम पे स्टॉक मार्केट, चाहे वो क्रिप्टो करेंसी हो या फिर शेयर मार्केट हो, तो ये जो ट्रेडिंग इन स्टॉक चेंजेस होते हैं इसके अंदर लोग क्या करते हैं कि जब प्रोडक्ट का प्राइस घट रहा होता है या जब प्रोडक्ट का प्राइस घट रहा होता है शेयर मार्केट में उस प्रोडक्ट, उस कंपनी का होल्डिंग्स बढ़ रहा होता है, तो लोग उसे बेचना स्टार्ट कर देते हैं। और जैसे ही मार्केट में किसी कमोडिटी का प्राइस बढ़ रहा होता है तो शेयर मार्केट के अंदर उस कमोडिटी का प्राइस घट रहा होता है, तो लोग उसे परचेज करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ भी लॉ of demand काम करता है कि जहाँ पे प्राइस घट रहा है, सॉरी यहाँ पे लॉ of demand काम नहीं कर रहा होता क्योंकि एक जगह प्राइस घट रहा है, एक जगह प्राइस बढ़ रहा है या फिर demand बढ़ रहा है। तो ये है ट्रेडिंग इन स्टॉक एक्सचेंजेस, जहाँ पे लॉ of demand प्रॉपरली तरीके से काम नहीं करता है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब तक, तब तक के लिए जुड़े रहे Mayank's Study Point के साथ। वीडियो को पूरा देख लेकर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।